हेलो दोस्तों, welcome to OnlyIAS। Date है आज की 6 February 2023 एंड आप सभी का स्वागत है आज के Prelim Booster News Discussion के अंदर। एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन मैं आप सभी के साथ शेयर करना चाहता हूं। देखिए, 10 February से हमारा ये जो Prelim Booster News Discussion है ये हमारे चैनल OnlyIAS Extended पर आया करेगा। तो मेक श्योर कि आप इस particular channel that is OnlyIAS Extended को आप सब्सक्राइब कर लीजिए। मैंने ये पर्टिकुलर इसका चैनल का लिंक नीचे कमेंट सेक्शन में भी दे दिया है, तो मेक श्योर कि आप उसको फॉलो करो एंड हमारी जो वीडियोस हैं उनको वहां पर भी इसी तरह से आप फॉलो करते रहो। आज की डिस्कशन को स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला टॉपिक है रिगार्डिंग Windfall Tax. देखो, पहले तो विंडफॉल का मीनिंग समझते हैं कि विंडफॉल का मीनिंग क्या होता है। देखो, कभी आप एक इमेजिन करो सिचुएशन, मान लो आप अपने खेत में एक दिन घूम रहे थे और अचानक से आपको बहुत सारा सोना मिल जाता है। क्या आपने सोचा था कि आपको इतना सारा सोना मिलेगा? The answer is no. तो एक तरह से क्या हुआ, ये अनएंटिसिपेटेड, आपने ये सोचा ही नहीं था, तो एक तरह से क्या हुआ, ये गेन हो गया बहुत ज्यादा। अब इतना सादा सारी चीजें आपने कमा ली, ठीक है ना, अनएंटिसिपेटेड, बिना आपने किसी एफर्ट से, तो इसके ऊपर कुछ टैक्स भी तो लगेगा। इसी का नाम क्या है, विंडफॉल गेन टैक्स। आई बात समझ में? तो जब मैं बात करता हूँ विंडफॉल गेन की, उसका मीनिंग क्या होता है, एक ऐसा गेन जो आपने ना ही सोचा था ना एंटिसिपेट किया था और आपका कोई एफर्ट भी नहीं लगा उसके अंदर, उसके ऊपर गवर्नमेंट टैक्स लगा देती है, that is known as what, windfall gain tax. तो अभी रिसेंटली न्यूज में ये बात है कि जो कंपनीज बेसिकली, जैसे फॉर एग्जांपल आप देख सकते हो, डोमेस्टिकली प्रोड्यूस करती हैं क्रूड ऑयल को, या फिर एविएशन टरबाइन फ्यूल जो एटीएफ होता है हमारे अलग अलग एयरक्राफ्ट के अंदर डलता है, उसके एक्सपोर्ट्स के रिगार्डिंग हो गया या डीजल के एक्सपोर्ट्स के रिगार्डिंग, तो वहां पर जो गवर्नमेंट ने विंडफॉल प्रॉफिट टैक्स है उसको बढ़ा दिया है। क्यों? ताकि क्योंकि देखो इंटरनेशनल ऑयल प्राइसेस के अंदर इंक्रीज देखने को मिला है, तो सिमिलरली इन कंट्रीज को, इन पर्टिकुलर जो कंपनीज हैं इनको काफी प्रॉफिट हुआ है एंड गवर्नमेंट ने उसके रिगार्डिंग विंडफॉल प्रॉफिट टैक्स को इंक्रीज कर दिया है। तो मीनिंग वही है कि जो भी होता है प्रॉफिट्स के ऊपर एक तरह का हायर टैक्स होता है, जो भी कंपनी इसके लिए बेनिफिट होती है जिसके लिए वो रिस्पॉन्सिबल नहीं होती, क्योंकि बिना कोई एफर्ट के मिल गया ना प्रॉफिट, तो उसके ऊपर एक तरह का क्या लग गया, ये टैक्स लग गया। अब इसके पीछे काफी सारे कारण, कारण हो सकते हैं Windfall Tax के रिगार्डिंग, कि अगर मान लो उसका जो ट्रेड डेफिसिट है कि इंपोर्ट ज्यादा हो रहा है पर एक्सपोर्ट कम हो रहा है, उसको नैरो करने के लिए लगाया जा सकता है। या फिर कंपनीज को बहुत ज्यादा बेनिफिट हो गया ना, तो इनका क्या हो गया, इनकी इनकम बहुत ज्यादा बढ़ गई, पर उसका नेगेटिव इंपैक्ट किसके ऊपर आएगा, आम जैसे लोगों के, मेरे और आपके जैसे लोगों के ऊपर। इससे क्या हो रहा है, इनकम इनइक्वालिटी बढ़ रही है ना। तो गवर्नमेंट ने क्या किया, जिसकी कमाई बहुत ज्यादा हुई थी उसके ऊपर एक तरह का टैक्स लगा दिया, ताकि जो इनकम इनइक्वालिटी है हम इसको भी कम कर पाए। उसी तरह से जैसे फॉर एग्जांपल आप रशिया यूक्रेन कॉन्फ्लिक्ट की बात करो, उसकी वजह से जो प्राइसेस के अंदर राइज हुआ था वो हो गया। तो इस सब सभी चीजों के लिए आप देख सकते हो कि Windfall Tax को लगाया गया है। एक क्वेश्चन अटेम्प्ट करते हैं, यूपीएससी 2018 में हमसे पूछा गया था, if a commodity is provided free to the public by the government, तब क्या होता है।
अगर किसी चीज को गवर्नमेंट फ्री में प्रोवाइड करती है पब्लिक को, तब रिगार्डिंग पूछा है। तो देखो यहां पर ना एक वर्ड हमें समझना है, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। अपॉर्चुनिटी कॉस्ट क्या होता है? अगर मान लो आप एक, आपके पास दो ऑप्शन है मान लो, तो आपने एक ऑप्शन अगर आप चूज करोगे ना, तब आप दूसरे ऑप्शन को फॉरगो कर रहे हो ना, दूसरे ऑप्शन को आप चूज नहीं कर सकते। तो इसी का मीनिंग क्या होता है आपका अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। बेसिकली एक चीज जो आप मिस करते हो जब आप एक ऑप्शन को सिलेक्ट करते हो ओवर द अनदर वन। अब यहां पर क्या हो रहा है, अगर मान लो कोई चीज सरकार फ्री में प्रोवाइड कर रही है तो एक पट्टी उसकी जो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट होगी वो किसके ऊपर चली जाएगी, वो ट्रांसफर हो जाएगी उन लोगों के ऊपर जो टैक्स देते हैं। आप खुद सोचो ना, कोई चीज के लिए कोई बंदा पे नहीं कर रहा, पर ऐसे थोड़ी है कि उसके लिए कोई भी बंदा पे नहीं कर रहा, नहीं, उसके लिए जो लोग उन्होंने टैक्स दिया है वो तो डेफिनेटली उनकी जेब में से पैसा जा रहा है ना। अगर मान लो गवर्नमेंट कुछ सब्सिडी देती है या इस तरह की कुछ भी चीज मान लो कोई फ्री में देती है, तो डेफिनेटली टैक्स पेयर को अल्टीमेटली तो टैक्स पेयर की जेब से ही जा रहा है। तो इस वजह से होता क्या है, जब किसी चीज को फ्री में प्रोवाइड किया गया तो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट ट्रांसफर होगी कहां से, कंज्यूमर ऑफ द प्रोडक्ट से किसके ऊपर, टैक्स पेइंग पब्लिक के ऊपर। यही यहां पर इसका मीनिंग हो गया। तो आंसर क्या बन जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। अगले टॉपिक पे चलते हैं, दैट इज Pay Commission. अब न्यूज में इसलिए है क्योंकि कर्नाटका के अंदर बहुत सारे एम्प्लॉयज जिन्होंने पहले एक तरह से कैंपेन लेके आए थे कि जो एनपीएस है, नेशनल पेंशन स्कीम, इसको बंद कर देना चाहिए। अब उन्होंने क्या किया है, जो सेवेंथ Pay Commission है उसको अप्रोच किया है अपनी डिमांड्स के रिगार्डिंग। तो हमें Pay Commission को समझना बड़ा जरूरी हो जाता है। देखो अब जो एम्प्लॉयज हैं, ठीक है, जो लोग काम करते हैं, उनके कुछ सैलरी स्ट्रक्चर होता है, वो कितना कमाते हैं, इनके रिगार्डिंग आने वाले टाइम्स के अंदर धीरे धीरे महंगाई बढ़ती रहती है और भी बहुत सारी चीजें होती रहती हैं। तो उस वजह से क्या होता है, इस सैलरी स्ट्रक्चर को रिवाइज करने की जरूरत होती है। जैसे फॉर एग्जांपल उनकी पे हो गया, उनके अलग अलग तरह के जो अलाउंसेज हो गया, बोनस हो गया, बेनिफिट हो गया, ये इस तरह की चीजों को धीरे धीरे चेंज करना होता है ना टाइम के साथ। तो वो जो पर्टिकुलर एंटिटी इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है वो है Pay Commission ऑफ इंडिया, ठीक है ना। तो यहाँ पर क्या होता है, जो Pay Commission है उसकी कॉम्पोजिशन किसके साथ है, it is under ministry of finance के department of expenditure. Ministry of finance के आप जानते हो टोटल छह डिपार्टमेंट देखने को मिलते हैं, तो उसमें जो डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर है वो इस चीज को देखता है, ताकि ये सारी चीजें जो मैंने बताया आपको, पे हो गया, अलाउंस हो गया, बेनिफिट, बोनस, ये सारी चीजें चाहे सिविल एम्प्लॉयज हो या मिलिट्री फोर्सेज हो, उनके लिए वो रिकमेंड कर पाए। अकॉर्डिंगली क्या होता है कि उनकी परफॉर्मेंस हो गया, उनकी प्रोडक्टिविटी हो गया, उसके हिसाब से उनको क्या बोनसेस देने हैं, क्या चेंजेस आएंगे, रिटायरमेंट बेनिफिट्स हो गया, तो ये सारी चीजें भी इसके अंदर देखने को मिल जाती हैं। अब जब एक Pay Commission बना दिया जाता है तो उसको 18 महीने यानी कि डेढ़ साल मिलता है ताकि वो अपनी रिकमेंडेशन सबमिट कर पाए। इसके हेडक्वार्टर्स आपको दिल्ली में देखने को मिल जाएंगे। पहले भी देखो बहुत सारे बन चुके हैं, तो सेवंथ Pay Commission जो था वो फॉर्म हुआ था 2014 के अंदर by the then UPA government, तब उन्होंने 14% का इंक्रीज यहाँ पे रिकमेंड किया था। तो ये हो गया हमारा Pay Commission के रिगार्डिंग।
अगले टॉपिक पे चलते हैं, that is operation Sadbhavana. अब इसका मीनिंग समझना आप Operation Sadbhavana का, ये है लद्दाख के डेवलपमेंट के लिए। पिछले कुछ टाइम के अंदर लद्दाख काफी ज़्यादा न्यूज़ में रहा है, ठीक है, बहुत सारे कुछ वहाँ पे लोगों ने एजुकेट भी किया, तो इंडियन आर्मी ने इस पर्टिकुलर चीज़ को लॉन्च किया है, that is operation Sadbhavana. क्यों किया जा रहा है? ताकि देखो अलग अलग यहाँ पर लद्दाख के अंदर डेवलपमेंट हो पाए, लद्दाख के अंदर अलग अलग वेलफेयर एक्टिविटीज रन किए जा पाए, जैसे कि स्कूल्स को रन करना हो गया, वहां पर जो इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी है हम उसको डेवलप कर पाए, ये सारी चीजें आ जाती हैं Operation Sadbhavana के अंदर। इसके अलावा जो वहां की और लद्दाख की जो महिलाएं हैं उनको कुछ तरह की स्किल ट्रेनिंग दी जाए, ठीक है, ताकि वो भी अपने पैरों पे खड़ी हो पाए। वुमेन एम्पावरमेंट के रिगार्डिंग हो गया, ठीक है, वहां पे कंप्यूटर सेंटर्स खोले जा रहे हैं। तो ये सारे अलग अलग इनिशिएटिव्स आ जाते हैं Operation Sadbhavana के अंदर। टोटल 8.82 करोड़ के फंड्स यहाँ पे एलोकेट किए गए हैं लद्दाख को इस पर्टिकुलर ईयर के रिगार्डिंग। साथ में ही स्टैंड ऑफ एजुकेशन के लिए आर्मी के द्वारा रन किए जा रहे हैं, आर्मी गुडविल स्कूल हो गया, ठीक है, चिल्ड्रन को और सपोर्ट करी जा रही है। इसके साथ ही मेडिकल कैंप, वेटनरी कैंप्स हो गया, मेडिकल इक्विपमेंट, मेडिकल इंफ्रास्ट्रक्चर को ऑपरेट करना, ये सारे अलग अलग इनिशिएटिव्स हमारी इंडियन आर्मी रन करती है वहां पर। इसके देखो बहुत सारे नाम हैं Operation Sadbhavana के, जैसे ऑपरेशन गुडविल, ठीक है ना, तो ये जम्मू कश्मीर के अंदर हमें देखने को मिल जाएगा बाय the Indian army इस पर्टिकुलर चीज के। यहाँ पर हार्ट्स एंड माइंड्स को हम कैसे विन करें उस रीजन के, इसके ऊपर एम्ड है। और इसकी कैच फ्रेज आप नोटिस करना, जवान और अवाम अमन है मुकाम। तो पीस की तरफ वर्क है बाय यूजिंग मतलब फोर्स हो गया, जो जवान हो गया हमारे जो हो गया, और साथ साथ अवाम जहाँ के जो लोकल लोग हो गए उनको यूज करते हुए आप यहाँ पे देख सकते हो कि हम कैसे पीस की तरफ आने वाले टाइम के अंदर बढ़ना चाहते हैं। और इसी का नाम क्या है, ऑपरेशन हार्मनी। तो I hope आपको Operation Sadbhavana अच्छे से समझ आया होगा। अगले टॉपिक की तरफ चलते हैं, Irula Community. देखो Irula Community को ना स्नेक कैचर्स के नाम से भी कई बार जाना जाता है। तो जो दो स्नेक कैचर्स हैं that is Vadivel Gopal और मासी सदियान, इन पर्टिकुलर दो लोगों को सिलेक्ट किया गया है फॉर what, Padmashri spotlight के, पद्मश्री के रिगार्डिंग, ठीक है। तो इस वजह से जो इरुला स्नेक कैचर्स हैं उनके ऊपर काफी एक मेजर स्पॉटलाइट आ चुकी है। इनको इरुलुगा के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। द्रविडियन एथनिक ग्रुप है जो हमें स्टेट्स कौन सी देखने को मिलती हैं, तमिलनाडु, कर्नाटका और केरला। अगर आप इसका नाम देखोगे ना इरुला, इरुला का मतलब होता है पीपल ऑफ डार्कनेस। अब यहाँ पर ना दो अलग अलग बातें हैं कि डार्क पीपल का मीनिंग क्या है सर। कई बार बोला जाता है कि डार्क कलर की स्किन है, ठीक है, इनकी जो स्किन है इस कलर की है, या फिर कई लोग कहते हैं कि जो अलग अलग इवेंट्स हैं इनकी लाइफ के अंदर वो रात के अंधेरे में वर्क होते हैं, ठीक है, they take place in the darkness of light, तो वहां से शायद ये वर्ड आया है। ऑल्दो एग्जैक्ट ओरिजिन हमें यहाँ पे इसका नहीं पता। अगर लोगों की बात करें ना तो हम ऐसा मानते हैं कि जो साउथ ईस्ट एशिया और ऑस्ट्रेलिया, यहाँ पर इनका एथनिक ओरिजिन था। इनको स्नेक एंड रैट कैचर भी बोला जाता है, ठीक है ना। इसके साथ ही हनी कलेक्शन में भी इनका इन्वॉल्वमेंट है और आज के टाइम पर ये लेबरर्स की तरह भी हमें काम करते हुए देखने को मिल जाएंगे। अभी स्नेक कैचर्स के लिए इतने ज़्यादा फेमस हैं कि उनकी जो स्मेल हो गया, उनकी ट्रैक हो गया, इनकी ड्रॉपिंग से ये कहीं ना कहीं स्नेक्स को ढूंढ लेते हैं। ध्यान रखने वाली बात यह है कि ये पीवीटीजीज के अंदर आते हैं। पीवीटीजी क्या है sir? Particularly vulnerable tribal groups. देखो ट्राइबल्स के अंदर भी ना बहुत सारे ऐसे और ट्राइबल ग्रुप्स होते हैं जो कि काफी बैकवर्ड होते हैं, जैसे वहां पे लिटरेसी लेवल काफी ज्यादा कम होता है, ठीक है, पॉपुलेशन जो होती है या तो स्टैग्नेंट हो जाती है या फिर डिक्लाइनिंग होती है। जो उनका मोड ऑफ डेवलपमेंट है या फिर मोड ऑफ प्रोडक्शन है वो प्री एग्री मतलब एग्रीकल्चर या उससे प्री एग्रीकल्चर होता है। तो इस तरह की सिचुएशन है कि इनकी काफी सिचुएशन यहाँ पे आप नोटिस कर सकते हो, सोशो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स काफी खराब होते हैं। इंडिया में अराउंड हमें 75 पीवीटीजी देखने को मिल जाती हैं, जहां पर टोटल 13 जो हैं वो हमें उड़ीसा के अंदर देखने को मिलती हैं। जो Irula Community है ना, ये भी पीवीटीजी के अंदर ही है। अगर आप इनकी पॉपुलेशन देखोगे तो 2 लाख के करीब की पॉपुलेशन है और ज्यादातर पॉपुलेशन की कहाँ देखने को मिलेगी? तमिलनाडु के अंदर। उसके अलावा केरला और कर्नाटका में भी ये चीज देखने को मिल जाती है। और इनका एक इंपॉर्टेंट मानना है लाइफ आफ्टर डेथ का, कि मृत्यु के बाद भी एक जीवन होता है, ऐसा ये पर्टिकुलर कम्युनिटी मानती है। इसके साथ ही एफॉरेस्टेशन प्रोजेक्ट्स हो गया, लोकल बायोडाइवर्सिटी हो गया, इकोसिस्टम हो गया, इनके रिगार्डिंग भी इनका एक अच्छा काम हमें देखने को मिलता है। एक क्वेश्चन अटेम्प्ट करते हैं, यूपीएससी 2014 में हमें देखने को मिला कि जो एक कम्युनिटी ऑफ पीपल है that is मांगनियार्स, ये किसके लिए वेल नोन है? तो देखो जब मैं बात करता हूँ ना इस कम्युनिटी की, दरअसल में जो कम्युनिटी है ये राजस्थान के कुछ डिस्ट्रिक्ट्स, स्पेशली अगर मैं बात करूं जैसे बाड़मेर वाला एरिया हो गया, जैसलमेर वाला एरिया हो गया, वहां पर देखने को मिलती है एक तरह की ये मुस्लिम कम्युनिटी है। अभी ये काफी फेमस है अपने फोक म्यूजिक के रिगार्डिंग, ठीक है ना, तो फोक म्यूजिक इनका हो गया, बहुत फेमस है। ये अपने आप को राजपूत के डिसेंडेंट्स की तरह मानते हैं। इसके साथ ही थार डेजर्ट के फोक म्यूजिशियंस की तरह भी इनको जाना जाता है। तो कहने का पॉइंट क्या है, ये बहुत ही फेमस है for as a musical tradition in north west India. बताया ना, राजस्थान के बाड़मेर हो गया, जैसलमेर हो गया, वो वाले एरिया में यहाँ पे ये बहुत ज़्यादा फेमस है। तो इस तरह की जो इंपॉर्टेंट हमारी कम्युनिटीज होती है ना, हमारे लिए जानना यूपीएससी के पर्सपेक्टिव से काफी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। चलते हैं हमारे अगले टॉपिक की तरफ, that is OECD. OECD क्या है sir? Organisation for Economic Cooperation and Development. तो जो गुजरात की सरकार है उन्होंने एक एग्रीमेंट साइन किया है विद OECD, ताकि जो पीसा टेस्ट है, that is programme for international student assessment test, उसके लिए मतलब ये कंडक्ट करवाया जा पाए। अब पहले तो OECD समझते हैं, फिर पीसा के ऊपर आएंगे। देखो जो OECD है ना, एक बार ध्यान में रखना, ये वो वाली कंट्रीज इसके अंदर इंक्लूड होती हैं जिनके जो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडिकेटर्स होते हैं वो काफी अच्छे होते हैं। बेसिकली कहने का मीनिंग क्या है कि एजुकेशन लेवल हो गया, हेल्थ लेवल हो गया, एक्सपेक्टेंसी हो गया, या फिर जीडीपी हो गया, ये सारी चीजें इनकी काफी जीडीपी पर कैपिटा काफी अच्छी होती है। तो बेसिकली थोड़ी डेवलप्ड कंट्रीज यहाँ पे हमें देखने को मिल जाती है। अब आप एक बार खुद सोचो कि क्या इंडिया इसका पार्ट होगा?
The answer is no. क्यों नहीं? क्योंकि हमारे देखो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडिकेटर्स आज भी इंडिया में बहुत अच्छे नहीं है, अभी भी थोड़े कंसर्न्स हैं इसके रिगार्डिंग। तो ध्यान दिए रखना है कि इंडिया OECD का मेंबर नहीं है। यहाँ पर टोटल हमें कितनी कंट्रीज देखने को मिलेंगी? टोटल 38 कंट्रीज, जो कि थोड़ा ना मार्केट इकोनॉमी के ऊपर ज्यादा फोकस करती हैं। बेसिकली फ्री मार्केट हो गया, इसकी तरफ इनका ज्यादा प्रमोशन होता है कि कैपिटलिज्म की थोड़ी फिलोसफी को ये ज्यादा फॉलो करती हैं। इनका फॉर्मेशन हुआ था OECD का 1916 के 60 के अंदर, जहां पर 18 यूरोपियन नेशन हो गया, यूनाइटेड स्टेट्स हो गया, कनाडा हो गया, ये कंट्रीज देखने को मिलती थी। इसके साथ ही अगर आप नोटिस करोगे तो पेरिस फ्रांस के अंदर इसके आपको हेडक्वार्टर्स देखने को मिल जाएंगे। गोल क्या है इसका ऑर्गेनाइजेशन का? ताकि अलग अलग तरह की कुछ पॉलिसीज बना पाएं जिसकी वजह से पूरी दुनिया के अंदर इक्वालिटी हो गया, अपॉर्चुनिटी हो गया, ये सारी चीज़ों को हम आने वाले टाइम के अंदर इसको एस्टेब्लिश कर पाएं। बहुत सारी रिपोर्ट्स करी जाती हैं इनके द्वारा पब्लिश, ताकि अपने डेटा को ये दिखा पाएं, और इनके कोशिश रहती है कहीं ना कहीं ब्राइबरी को खत्म करने की। इंडिया के केस में मैंने फिर बता रहा हूँ, इंडिया OECD का मेंबर नहीं है, पर इंडिया काफी ज्यादा कोलैबोरेशन करता है, क्योंकि जो अलग अलग कंट्रीज है ना इंडिया के साथ, उसके साथ काफी अच्छे रिलेशन हैं। अब बात कर लेते हैं जो मैंने बात करी थी पीसा टेस्ट के रिगार्डिंग। देखो इनके द्वारा एक टेस्ट कंडक्ट किया जाता है, that is पीसा। उसका टेस्ट के अंदर क्या होता है, जो पंद्रह साल के बच्चे होते हैं ना, उनमें देखा जाता है कि अच्छा ये इनके पास किस तरह के स्किल्स हैं। मान लो एक पर्सन हो गया इंडिया का, वो हो गया, और साथ साथ एक यूएसए का पर्सन हो गया, तो इनके स्किल्स को मैच किया जाता है। जैसे इनकी रीडिंग कैसी है, इनके मैथमेटिक्स हो गया, साइंस लिटरेसी हो गया, या फिर जो जनरल हम बात करते हैं ना प्रॉब्लम सॉल्विंग अप्रोच, या जो प्रैक्टिकल लाइफ के अंदर एप्लीकेशन चाहिए होती हैं, वो कितने अच्छे हम कर पाते हैं। तो इस तरह से कंट्रीज के बीच में एक तरह से हमें कंपटीशन यहाँ पे देखने को मिल जाता है 15 ईयर ओल्ड स्टूडेंट्स का। पहली बार ये कंडक्ट हुआ था 2000 में, जहां पर रीडिंग, मैथमेटिक्स, साइंस हमें देखने को मिला। उसी तरह से और भी बहुत सारे क्रॉस करिकुलर जो कॉम्पिटेंसी होती है उसको भी यहाँ पे चेक किया जाता है। तो ध्यान क्या रखना है कि पीसा टेस्ट किसके द्वारा कोऑर्डिनेट किया जाता है, by Organization for Economic Co-operation and Development, that is OECD। ठीक है, तो ये थे आज के टॉपिक जो हमें डिस्कस करने थे। ये पांच क्वेश्चंस मैं आपको दे रहा हूं, जिन पर्टिकुलर क्वेश्चंस का आंसर आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताओगे। पिछले हफ्ते यानी कि सैटरडे को मैंने तीन पांच क्वेश्चंस दिए थे, इनके क्विकली मैं आपको आंसर बता देता हूं। पहला था UIDF, क्या नाबार्ड के द्वारा मैनेज होता है? The answer is false. क्यों? क्योंकि this is managed by NHB, National Housing Bank. उसी तरह से ब्रॉडबैंड, ब्रॉडबैंड की क्या स्पीड जो रिसेंटली अपडेट हुई है, that is minimum download speed of 2 Mbps। यहाँ 4 लिखा है, 4 नहीं होता, ये होता है 2 Mbps to an individual subscriber. इस वजह से ये स्टेटमेंट भी फॉल्स हो जाएगी। त्रिशक्ति प्रहार ये किसके बीच में थी? तो देखो यहां पर लिखा है इंडिया और US, the answer is no, India और यूएस नहीं था। यहां पर हमने देखा था हमारी जो आर्मी हो गया, ठीक है, साथ ही साथ हमारी जो एयरफोर्स हो गया, एंड साथ ही साथ जो सीएपीएफ है, ये सारे मिलकर ज्वाइंट ट्रेनिंग एक्सरसाइज इन्होंने कंडक्ट करवाई थी ताकि हम चेक कर पाए कि हमारी जो सिक्योरिटी फोर्सेज है वो कितना बैटल प्रिपेयर्ड है या नहीं है। इस वजह से ये स्टेटमेंट भी फॉल्स हो जाती है। RIDF, Rural infrastructure development fund क्या एनएचबी मैनेज करता है? The answer is no, this is manage by NABARD, National Bank for Agriculture and Rural Development. इस वजह से स्टेटमेंट 4 हमारी फॉल्स हो जाती है। Lastly A N thirty two is a transport aircraft, बिल्कुल ये मैंने आपको समझाया भी था, तो ये बात बिल्कुल यहाँ पे ट्रू हो जाती है। तो ये हो गए पिछले वीक के पांचों क्वेश्चंस के आंसर। इन पांचों क्वेश्चंस का आंसर जो आज दिए हैं इनका मुझे आप नीचे कमेंट सेक्शन में आंसर बताओगे कौन सा ठीक है कौन सा गलत है। अगर आपको आज के सेशन की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे Telegram channel only IAS nothing else पे जाके इस पर्टिकुलर पीडीएफ को एक्सेस कर सकते हो एंड अपनी प्रिपरेशन को और भी बेहतर बना सकते हो। ठीक है फ्रेंड्स, तो आई होप आपको आज का लेक्चर बहुत अच्छे से समझ आया होगा। इसी तरह से आप भी अपने एंड पे हार्डवर्क करते रहिए। Good bye and good luck.